तो दोस्तों आज की वीडियों बात करेंगे यूपीयल के बारे में मैं आपको बता दूँ हाज से कुछ महीने पहले तक यह कंपनी अपने इंडियन मारकेट की टॉप पचास कंपनीों में से एक पडिमें जानी जाती थी लेकिन पिछले कुछ महीने में सेयर के अंदर ऐसी गिरावट आई है कि इन्वेश्टर बहुत ज्यादा परसान हो गया और यहां सेयर मार्केट और टाम हाई आपको बनाता हुआ देखने को मिला है वहां अगर सेयर के चार्ट को देखे तो पिछले एक साल में सेयर और मुस्त तीस पसंड के आसपास का निगेटिव रिटर्न आपको बना के दिया है साथ सो सी रुपे से गिर के सेयर पांसो साथ रुपे के आसपास पास पर आपको देखने को मिला है एक महिने की केंडिल को देखे तो एक महिने की केंडिल को अगर आप देखने को मिलेगा कि सेयर जिस लेवल के आसपास पर आपको ट्रेड करता कंपनी के दोज़ात दिया गया है उस वज़ाय से कंपनी को मिड़क्व में एंखलोड कर दिया गया यानिकि लाज है दो अपको बताऊंगा विडियो का अंदर वीडियो को पुरा देखेंगा सब्सक्राइब घेड़ाउट किसको कितना फाया नहीं हो लिए पबिलिक इंवे होगा क्योंकि कंपनी का जो राइट इस हुए चार्ज आग 200 क्रोर के आसपास का कंपनी का राइट इस हुआ आपको आता हुआ देखने हुए लगा पर यहां पर ये निकल आए कि सिए जो है वह बहुत सस्ते दांपि आपको देखने को मिले हैं ससता मतले हैं यह नहीं होता है कि 800 रुप्या के सहर आपको 500 प्रेब मिल गया है तो वह ससता हो गया । होता है कुछ कंपनी के technical fundamental होते हैं उस वंचांसे company कFC को सस्ήσंस बोला जाता है सस्था यहां पर ऐसे है कि का पीश ओप नेका है ट्रेट्टिम पर डेखने हो ला यहां पर कुछ लोग बोलेंगे सेर आपको ट्रेट करता हुआ देखने हुए अभी सेक्टरपी देखे तो 25 का आपको देखने हुए तो मतलब सेक्टरपी से भी निचले दाम पर आपको यह सेर आपको देखने हुए और फैनेसर यह दोजा पत्चीस का जो कंपनी का टाइगेट है उस इसी लिएकर तो मातर 8 , बस दो चीज के लिए कब्से गलत की गई है। यह तो महत्र यह चाहिए तो आपको महत्र 8.6 बहुत ज्यादा सस्ता आपको देखने हैं पी भी देखे तो महत्र 1.18 है जबकि सेक्टर पी देखे तो तो 13.27 है मतलब कि सेक्टर के हिसाफ से देखे तो आपको यह से है तो आपको देखने को मिल दा है EPS देखे तो EPS 18 रुपे के आसपास है तो कोछ जादा कम नहीं है बहुत जादा ही है EPS के हिसाफ से देखे पिछले 5 साल के performance को देखे तो revenue rate देखे तो company का सालाना देखे तो 25% के आसपास पर growth करता हुआ देखने मिला है जबकि industry का revenue rate मातर 19% है जी है मातर 19% के हिसाफ से industry बढ़ता हुई देखने मिले लेकिन company का revenue rate 25% आपको बढ़ता हुआ देखने मिले है जो के एक बहुत अजीवात है market share देखे तो 16.68 से बढ़के 20.21 के आसपास पहुँच चुका है पिछले 5 साल में net income देखे तो net income company का 12% के आसपास आपको सलाना growth करता हुआ देखने को मिला है लेकिन industry average देखे तो 20% के आसपास है तो यहां पर company थोड़ा सा पिछलती हुई देखने को मिले है net income के मामले में revenue income और market share में देखे तो company आपको lead करती हुई देखने को मिला है share holding देखे तो share holding में आपको promoter 32% के आसपास है module front 7% के आसपास FII 38% के आसपास DII याने की domestic investor 10% के आसपास big party 3.85 हमारे जैसे आपके जैसे result है वो approximately 9% के आसपास इस सेरकंदर include है तो सबसे major part जो FII के पास है FII ने हालागी पिछले कुछ quarters अपने ST को कम करना सुरू कर दिया क्यूं क्यूंकि उसके पीछे रोज दो रीजन है वो मैं आपको आगे बताता हूं क्या दो रीजन है वही कोचे निकल गाते है जब इतना सस्ता है सारा कुछ सही जा रहा है तो फिस समस्या कहां पे निकल रहा है प्रावलोम कहां पे निकल रहा है तो पहला प्रावलोम जो निकल का रहा है वो तो है कंपनी का debt कंपनी के पास approximately 26,200 करोर के आजपास का काईजे है जी हां कंपनी के पास बहुत बड़े काईजे है 26,200 करोर के आजपास हलांकि कंपनी ने के लिए एक और ऐलान भी किया है कि कंपनी कोस्ट रिडक्शन करने जारी है अगले 24 महिने तक आइस कोस्ट रिडक्शन के तुरू अप्रुक्समेटली आठ थीन सो चार क्रोर के आसपास कंपनी पैसे बचा लेगी तो यह थो राज़ा कंपनी के लिए रिलिफ हो सकता है आइसी बीच के अपने जारी है एक और फो एक ही मकसद हो की कंपनी को फंट अररेंज करना रहता है fund arrange आप दो तरीके से कह सकते हैं या तो आप loan लीजे किसी के पास जाके या किसी बड़े party से loan लीजे किसी भी तरीके से loan लीजे अब उसको interest पर गीजे और यहाँ पर क्या होता है कि राइट इसू में आपको interest पर नहीं करना पता है कि 50% के आसपास कम होता हुआ देखने को में अगले 24 महिने के अंदर financial की बात करेता है क्योंकि यहाँ पर सबसे बड़ा जो उलट फेर है आपको यहाँ पर देखने को मिला है सेरकंदर जो गिरावट है टोटली इसके ऊपर डिपेंड है मैं हमेजा बताता हूं कि आप कभी भी किसी भी सेरकंदर गिरावट आती है तो सबसे पहले आप न्यूज मत देखे सबसे पहले जाके कंपनी के revenue कंपनी के profit को देखे कंपनी के financial को देखे उससे आपको पूरा आइडिया मिल जाएगा कि कंपनी के सेरकंदर गिरावट क्यों हो रही है या गिरावट तेजी हो रही है तो वो क्यों हो रही है क्योंकि अभी आने वाले हैं हमारे quarter 3 के number quarter 3 के number मतलब December 2023 के जो number है वो company के दोआ disclose किये जाएंगे और हम compare किसे करेंगे साल्द साल करेंगे साल्द साल करेंगे तो हम क्या करेंगे December 2022 के number के साथ compare करेंगे अभी पिछले ही महिने में पिछले ही quarter में company ने 90 क्रोर के आजपास का loss आपको दिखाया था और पिछले साल 1326 क्रोर का profit था company को तो इस quarter में company को 1326 क्रोर से उपर का profit दिखाना होगा क्या possible है क्या बिल्कुल नहीं possible है क्योंकि पिछले 5 quarter के जो number है उसको अगर देखें तो company का performance बहुत ज़्यादा गिरता हुआ आपको देखने हो मिला है तो इस इसाब से 1326 क्रोर तो बहुत दूर वाली बात है मतलब अगर company 300-400 क्रोर भी पार्क कर लेती अपने profit के अंदर तो वह एक बड़ा achievement होगा company के लिए 1226 क्रोव तो मेरे इसाब से कुछ नियर टम भी आपको देखने को नहीं मिल सकता है रिवेन्यू देखें तो 13689 क्रोड रिवेन्यू भी उसके आसपास जाता हुआ बहुत रेर है कि आपको देखने को मिले तो रिवेन्यू आप profit अगर साल-दा साल लेखेंगे तो यह जो quarterly आने वाला कंपनी का आपको गेड़ता हुआ देखने को लेगा तो इस वज़ा से मुझे लगता है कि साल-दा साल वाली परफॉर्मेंस है वो तो आपको गेड़ता हुआ देखने हुआ है यह तो शूर्ट है quarterly performance देखेंगे तो quarterly performance में साइध आपको इस quarter में company face of profit में आते लेकिन साल-दा साल देखें तो साल-दा साल company के जो number है वो आपको थोरे से नहीं बहुत ज्यादा कमजोर आते हुए आपको देखने को मिल जाए है और market already अभी company के number आने वाले है तो हर को investor जो है वो number को judge कर लेता है number को find out कर लेता है balance rate को पढ़ लेता है कि number कैसे आने वाले उनको दिख गया है कि number थोरे से कमजोर आते हुए इस quarter में आपको देखने को मिल सकता है जिसके वज़ा से short selling हो रही है उपर से जिनके भी पड़े पार्टी है वो अपने माल बेचके निकल ला है जिसके वज़ा से sir गंदर आपको ground देखने को मिल लगी तो ये सारे region की आपको नीचे देखने को मिल ला है 500 और उसके बाद 450 और तो अगर company के number थोरे से कमजोर आते हैं तो यह आपको 500 रुपे का आस-पास तागफ़ तो दिखा सकता है लेकिन मुझे जहां तक लगता है company अच्छी company है solid company है बड़े company है अप्रिक्समेटली 50 रा क्रोर के आस-पा के आस-पास है अगर पैसे बनेंगे तो average कीजिएगा company का right issue भी आ रहा है तो राइट issue को तुरू company आपको हो सकता है कि 400 रुपे के आस-पास का company का right issue आता हुआ देखने को मिले तो right issue का फायदा जरू उठाईएगा तो मेरे इसाब से अगर आपके पास share है तो hold कीजिए को होना चाहिए और 500 रुपे के आस-पास होना चाहिए दो lot में हमेशा buy कीजिएगा एक lot में कभी माल कभी मत buy कीजिएगा क्योंकि share के अंतर गिरावाट रहती है company के result के वज़ा से तो आपको 500 रुपी आपको देखने को मिल सकता है उपर के टाइगेट देखे तो 600 600 पंद्र आपको देखने को मिल सकता है अगर सब को सही गया company के अंदर तो चलिए बस आज के लिए बस इतना ही बीडियो पसंदा है तो लाइक कीजिएगा साथ में साथ चैनल को subscribe जो कीजिएगा धन्यवाद